एक बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन आया कि why do we need to transform a vector? Vector को ट्रांसफॉर्म क्या कर, क्यों करना है? इसकी मिसाल डायरेक्टली मैं थ्री डायमेंशनल प्लेन से स्टार्ट करूंगा। ये मेरा हाथ है, ठीक है। क्या सारी ज़िंदगी मैं अपने बाजू को इसी तरीके से रखूंगा थ्री डी स्पेस के अंदर? नहीं ना, कभी मैं नीचे लेके जाऊंगा, कभी ऊपर लेके जाऊंगा, कभी राइट कभी लेफ्ट। यही बाजू मुझे बताएगा कि मैं किसी चीज़ को कितनी दूरी से पकड़ सकता हूँ, अगर मैं श्रिंक करता हूँ तो मेरे साथ क्या होगा, इसको ट्रांसफॉर्म ऐसे करता हूँ तो क्या होगा, और कितनी मैं ट्रांसफॉर्म कर सकता हूँ, कितना उल्टा लेके जा सकता हूँ बाजू को। और यही सारी फिजिक्स और बायो और जितनी भी चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं वो बेसिकली डायरेक्शनैलिटी की बेस पे चल रही हैं, थ्री डायमेंशंस की बेस पे चल रही हैं। और अगर हम टू डायमेंशनल स्पेस में जाएं तो हम जो ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम करते हैं, जितने भी सॉफ्टवेयर्स आपके पास आते हैं जो प्लॉटिंग कर रहे होते हैं या Linear Algebra के ऊपर चल रहे होते हैं, वो बेसिकली अगर आप माउस को ड्रैग कर रहे हैं ना, उसके पीछे पूरी की पूरी वेक्टर या लीनियर अलजेब्रिक की ट्रांसफॉर्मेशन लिखी है कि अगर आप किसी चीज़ को रोटेट करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे, 90 एंगल पे करेंगे तो क्या होगा, 30 पे करेंगे तो क्या होगा, ये जो ग्राफिक डिज़ाइनर्स हैं वो कैसे करते हैं, थ्री डी आर्टिस्ट कैसे करते हैं, ये सारी की सारी Linear Algebra की बेस पे चीज़ें चलती हैं। इसकी मिसाल देता हूँ, रोबोटिक्स के अंदर, ऑटोनॉमस ड्राइविंग के अंदर, आजकल एआई के अंदर जितनी Linear Algebra और ट्रांसफॉर्मेशंस चल रही हैं किसी और फील्ड में कभी नहीं चली थी। मिसाल देता हूँ, बाजू की मैंने एग्जाम्पल दी, क्या आप एक ऐसा रोबोट बनाने वाले हैं जिसका बाजू हमेशा ऐसा ही रहेगा, या आप एक ऐसा रोबोट बनाने वाले हैं जिसका बाजू मूव भी करेगा और हम ज़्यादा से ज़्यादा उसके लेंथ, विड्थ, हाइट और बाकी चीज़ों को मेजर करके हम उससे ट्रांसफॉर्म वे में चीज़ें निकाल सकते हैं। ऐसा ही होगा ना। एक और मिसाल देता हूँ, अगर स्प्रिंग सारी ज़िंदगी ऐसे बंद ही रहे तो वो स्प्रिंग ना ना हुआ, वो ट्रांसफॉर्म होता है in one plane and then another, one plane and another, और हम उसकी बेस पे बताते हैं कि इसकी जो स्प्रिंग की कैपेसिटी है वो कितनी है ओपन होने की और बंद होने की। इसी तरीके से जितने भी ड्यूरेबिलिटी टेस्ट होते हैं वो सारे के सारे ट्रांसफॉर्मेशन की बेस पे होते हैं। मिसाल देता हूँ आपको, आपको समझ आ जाएगी। जहाज़ के अंदर सवारियाँ सफ़र कर रही हैं, ऊपर से बिजली पड़ती है, अगर उसका टेस्ट नहीं हुआ होगा कि अगर इतनी बिजली पड़े तो इसकी शेप पे क्या असरात होंगे, यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन क्या होगी, उसकी ज्योमेट्री में क्या फ़र्क आएगा, ये कितनी डायरेक्शन को मूव करेगा, and how we can calculate other things, वो इसी पे डिपेंड करता है। एक और मिसाल ले लें, पाकिस्तान से चले आप लाहौर से, आपकी फ़्लाइट है जद्दा की, आप माशाल्लाह उमरा करने जा रहे हैं या आप हज करने जा रहे हैं, अल्लाह ताला सबको तौफीक दे। सो अगर आपने अपना टाइम ऑफ फ्लाइट कैलकुलेट करना है तो how you can calculate these things, आपको डायरेक्शन पता होगी and there are many other things. तो इस वजह से ट्रांसफॉर्मेशन बहुत ज़रूरी है, एक प्लेन से दूसरे प्लेन में ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन ज़रूरी है। ऐसा नहीं होगा कि जहाज़ चढ़ा है और ऐसे ही रहा है, बस फिर तुसी चंद ते पहुंच जाओगे, जद्दे ते नहीं पहुंचने, ठीक है। सो इसका मतलब ये हुआ कि transformation from one thing to another one is actually natural, और रियल कोऑर्डिनेट प्लेन के अंदर आप ट्रांसफॉर्म ज़रूर करते हैं। थ्री डायमेंशन प्लेन के अंदर भी आपने ट्रांसफॉर्मेशन ज़रूर देखनी होती है ताकि आप अपने आइडियाज़ को रियल लाइफ के आइडियाज़ के सामने लेके आएँ। मेरे ख्याल से एग्जाम्पल्स काफ़ी हैं ये, हम अब आगे मूव करते हैं।